हेलो इंजीनियर्स, मैं Bhavesh Kumar Singh Softwell Automation Chinchwad Pune branch से मैं बात कर रहा हूँ। आज का हमारा टॉपिक सीमेंस का जो sinamics g120 drive है उसमें मैक्रो जो है डिफरेंट डिफरेंट अवेलेबल है, उसमें हम लोग जो बात करेंगे जो आपका स्क्रीन पे भी जो दिख रहा है। तो चलिए मैक्रो में डिफरेंट डिफरेंट क्या है, इसमें से लास्ट आपका जो लेक्चर नंबर सिक्स जो है आप देख देखा होगा या आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे क्या है, हमने conveyor technology with two fix speed set point जो है इसका ऑलरेडी वीडियो हमने बना दिया है। और इसके बाद जो है सेम सीक्वेंस को मेंटेन करते हुए मैं अभी आपके सामने क्या सिलेक्ट करने जा रहा हूँ, conveyor technology with four fix set points. Okay, तो पहले वीडियो में जो डिस्कशन हुआ था उसके बेस पे जब भी हमें मैक्रो नंबर चेंज करना है तो सबसे पहले मेरा वीएफडी जो है कमीशनिंग मोड पे होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग किस मोड में रखेंगे, कमीशनिंग मोड पे हम लोग रखने जा रहे हैं। तो कमीशनिंग मोड पे रखने के लिए यहाँ पे आपका जो रेडी जो है, रेडी का ऑप्शन, अब सबसे पहले हम लोग जब तक ऑनलाइन नहीं जाएंगे तब तक कुछ चेंज नहीं कर सकते, तो इसलिए मैंने पहले कनेक्ट पे क्लिक किया। अभी आपका क्या है, ये ऑनलाइन जा चुका है। ऑनलाइन जाने के बाद हमारा वर्क क्या है, इसको सबसे पहले क्यू कमीशन पे हम लोग रखेंगे। ठीक है, ऑफलाइन में हम लोग इस ऑप्शन को चेंज नहीं कर सकते, सॉफ्टवेयर ये ऑप्शन आपको नहीं दिखाता है। मैक्रो नंबर आपको इन डिटेल में दिखाएगा, लेकिन यहाँ पे क्यू कमीशनिंग का ऑप्शन तभी आता है जब आपका वीएफडी ऑनलाइन हो। तो हमारा ऑनलाइन है, हम लोग ऑनलाइन जा चुके हैं। यहाँ पे क्यू कमीशनिंग को भी हमने ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे भी अगर हम लोग देखेंगे तो हमारा ऑप्शन अभी क्या है, फिलहाल हमारा ऑप्शन यहाँ पे क्या दिख रहा है, conveyor technology with four fix speed, यानी कि इसमें फोर टर्मिनल का हम लोग यूज करेंगे। नंबर ऑफ टर्मिनल हमारा कितना रहने वाला है, इसमें फोर टर्मिनल रहने वाला है। तो चलिए इस फोर टर्मिनल के बेस पे हम लोग वर्क करते हैं। तो वर्क करने के पहले इसको रेडी मोड पे रखेंगे, तो इसको हमने रेडी मोड पे रख दिया है। अब रेडी मोड पे रखने के बाद जैसे लास्ट वीडियो में हमने जो अलग अलग टर्मिनल को एक्टिवेट किया था, चेक किया था कि क्या पैरामीटर मेरा इनेबल हो रहा है, क्योंकि ये सीमेंस आपको फैसिलिटी देता है कि पहले आप स्पीड रेफरेंस को कंफर्म कीजिए, कंफर्म करने के बाद आप अलग अलग क्या कर सकते हैं, स्टार्ट दे करके चेक कर सकते हैं। तो पहले कंफर्म करना है, उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो कंफर्मेशन के लिए, प्रैक्टिस के लिए, लर्निंग के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे होता क्या है जनरली, ये बाय डिफॉल्ट जब हम लोग मैक्रो नंबर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे जो है हमारा इसके साथ ही जो फर्स्ट जो है इसी टर्मिनल पे हमारा बाय डिफॉल्ट एक और फिक्स स्पीड हमारा इनबिल्ट आता है। कौन सा टर्मिनल, हमारा फर्स्ट टर्मिनल। तो मैं इसको ब्रेक करना चाहूंगा क्योंकि स्टार्ट भी है और फिक्स स्पीड भी है। तो मैं पहले क्या चाहूंगा, इसको अलग अलग मैं ब्रेक कर दूं। अलग अलग ब्रेक करने का मतलब क्या है, कि आपका जो है यहाँ पे फिक्स स्पीड जो है मैं अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग रखना चाहता हूँ। तो मैं इसको अलग अलग करूंगा, अलग अलग आपके सामने करने वाला हूं। इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे कर्सर लेकर के गया तो पैरामीटर नंबर नीचे देखिए 1020 दिख रहा है कंट्रोल यूनिट का। फिर से दोबारा दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे जो है आपका कंट्रोल यूनिट सबसे लास्ट में आप देखिए 1020, जहां पे फिक्स स्पीड आपका है, जो कि इसी के साथ में इनबिल्ट है। अब इनबिल्ट है यानी कि जब मैं स्टार्ट करूंगा तो बाय डिफॉल्ट एक फिक्स स्पीड आपका चला जाएगा। लेकिन कभी-कभी डिमांड क्या होता है कि नहीं, मेरा स्टार्ट केवल सेपरेट जाए और फिक्स स्पीड मेरा सेपरेट जाए, तो इसको ब्रेक कैसे किया जाए? तो ब्रेक करने का बहुत ही सिंपल मेथड है। तो सिंपल मेथड क्या है, तो पहले इसको हम लोग सजा लेते हैं। सजाने का मतलब क्या है कि ये जो है मेरा जो फीचर्स जो है ये ऑलरेडी 1021 जो है मैं इसको अपने अकॉर्डिंग मैं सजाता हूँ, एडजस्ट करता हूँ ताकि हमें समझने में इजी जाए। तो यहाँ पे कोड क्या है, P2103, ठीक है, और ये कोड क्या है मेरा P1021। तो P1021 को मैं यहाँ पे शिफ्ट कर लेता हूँ। तो शिफ्ट करने का बहुत ही सिंपल क्या तरीका है, मैं यहाँ पे सर्च करूंगा P1021। तो P1021 को मैंने यहाँ पे स्विच किया, तो बोला ऑलरेडी यूज में है, कोई दिक्कत नहीं, मैं इसको स्विच करना चाहता हूँ। तो इसको मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने स्विच कर लिया। तो यही same parameter cut and paste यहाँ पे आ गया नीचे जो है, जो मेरा एक स्लॉट खाली था, ठीक है। तो 21, 22, 23 दिख रहा है, और इसके साथ जो 20 जो इनबिल्ट है मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। पहले इसको मैं क्या करूंगा, ये ऑलरेडी देखिए यहाँ पे यूज में है, इसी के साथ इनबिल्ट है, तो मैंने इसको क्या किया, हटा दिया। अब यहाँ पे मैं जाऊंगा, यहाँ पे जाकर के वही पी जीरो टू जीरो को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करके ओके बोल देता हूँ। तो इसको मैंने सेलेक्ट करके ओके बोल दिया। तो मेरा क्या है, यहाँ पे पहला टर्मिनल फिक्स स्पीड का फर्स्ट टर्मिनल यहाँ आ गया आपका 1020, 1021, 1022, 1023, बिल्कुल सीक्वेंस में आ चुका है। बीच में एक रिसेट है, एक नॉलेज है, उसको भी चाहे तो हम लोग इधर उधर शिफ्ट कर सकते हैं। शिफ्ट करने का बहुत ही सिंपल मेथड है। तो पहले हमने एडजस्ट कर लिया अपने कंफर्ट जोन के अकॉर्डिंग, तो हमारे कंफर्ट जोन के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो चुका है। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं, जैसे लास्ट टाइम हमने नेविगेटर का यूज करते हुए अलग अलग फिक्स स्पीड को जो हमने सेट जो किया था, यहाँ पे देखिए सभी चारों के चारों पैरामीटर यहाँ पे इनेबल है। तो यहाँ पे भी कर्सर लेकर के जाऊंगा तो क्या दिख रहा है, 1020 सेकेंड वाले पे, 1021 थर्ड वाले पे, 1022 और यहाँ पे 1023, राइट। एक सीक्वेंस में मेरा पैरामीटर है। तो सीक्वेंस बोलने का मतलब ये मेरा फर्स्ट है, ये ट्रेस आउट करने के बाद ये मेरा फर्स्ट है, राइट। तो इस पे हमारा मैं पहला यहाँ पे आरपीएम क्या रखता हूँ, 200, यहाँ पे आपका 400, यहाँ पे जो आपका 600।
और यहाँ पे जो आपका क्या है, जो है 800। ओके, और एक एक को हम लोग अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे ध्यान दीजिए डायरेक्ट मेथड पे अभी हम लोग यूज कर रहे हैं। कौन सा मेथड हम लोग यूज कर रहे हैं? डायरेक्ट मेथड, जिसका कोड क्या है P one zero one six. Okay, तो डायरेक्ट मेथड पहले हम लोग सीखने वाले हैं, उसके बाद हम लोग क्या सीखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट हमारे क्या रहेगा, डायरेक्ट मेथड की जगह बाइनरी मेथड। ओके, तो डायरेक्ट मेथड के अकॉर्डिंग हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। तो चलिए इसको ट्रायल करते हैं। ट्रायल करने के लिए एक एक टर्मिनल पे हमें सप्लाई देना होगा। तो इसके लिए पहला मेरा टर्मिनल क्या है, मेरा पहला टर्मिनल ये है। तो इसको जैसे मैंने सप्लाई दिया तो हम लोग चेक करेंगे कि मेरा क्या अप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पे 200 ऑलरेडी अप्लाई हो रहा है। ये पहला टर्मिनल एक्टिवेटेड और ये 200 मेरा क्या है, यही आरपीएम मेरा अप्लाई हो रहा है, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, राइट। तो ऐसे करके मैं पहले वीडियो में जैसे एक एक को एक्टिवेट करके मैंने दिखाया था, तो एक एक को एक्टिवेट करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे सेकंड टर्मिनल मेरा सीक्वेंस में आ चुका है, इसलिए सेकंड टर्मिनल मेरा क्या होगा, ये इसको हम लोग इनेबल करेंगे। इसको जैसे मैंने इनेबल किया, दो टर्मिनल एट एट ए टाइम मैंने इनेबल किया है, तो दो टर्मिनल मेरा एट ए टाइम जब इनेबल हुआ तो यहाँ पे देखिए दोनों का क्या हो गया, एडिशन हो गया। दोनों का क्या हो चुका है, 200 प्लस 400 इक्वल टू 600। तो ये डायरेक्ट मेथड किस पे काम करता है, एडिशन पे काम करता है, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं, यानी कि एक और टर्मिनल को मैं एक्टिवेट करूंगा। एक और टर्मिनल को एक्टिवेट जैसे मैंने किया, अब हम लोग यहाँ पे जाकर के देखते हैं कि यहाँ पे क्या है, 1200। अब लास्ट वाले को मैं एक्टिवेट करूंगा, लेकिन मेरा वीएफडी का रेंज कितना हमने दिया है, आरपीएम कितना दिया है, 1500, 1500 से ज्यादा मैं ऑपरेट नहीं कर सकता। इसलिए देखते हैं कि ये Setpoint तो जा रहा है कि नहीं जा रहा है, ये क्वेश्चन मार्क आएगा। तो Setpoint देखिए 1500 से ऊपर ये नहीं जाने दे रहा है, है कितना 2000, लेकिन ये जाने कितना दे रहा है 1500, क्योंकि इसका लिमिट है। इसका क्या है, स्पीड लिमिट है, 2000 है, लेकिन इसका मैक्सिमम लिमिट हमने यहाँ पे सेट करके रखा हुआ है। इसलिए क्या हो रहा है, ये मेरा इससे ज्यादा आरपीएम आपको अप्लाई नहीं करने देगा, क्योंकि हमारा speed RPM maximum max RPM कितना है, 1500 है। तो सेफ साइड रखता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेफ साइड रखने का मतलब क्या है कि आपका जो लिमिट है उस लिमिट से ज्यादा ये आरपीएम अप्लाई करने नहीं देगा। ओके फाइन। तो अब हम लोग आते हैं स्टार्ट करने के लिए। एक एक को स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने का भी वही है कि मैं सबको एक साथ नहीं रखूंगा, वन बाय वन, बहुत प्यार से वन बाय वन हमें अप्लाई करना है। तो चलिए वन बाय वन हम लोग अप्लाई करते हैं। पहला मैंने अप्लाई कर दिया है, पहला आरपीएम हमारा अप्लाई हो चुका है, तो नेविगेटर पे देखेंगे 200 अप्लाई हो चुका है। मोटर रोटेट कर रहा है कि नहीं रोटेट कर रहा है ये भी देखना जरूरी है, तो क्योंकि इंसान सबसे ज्यादा किस पे विश्वास करता है मेरे भाई, अपने आंखों पे। तो चलिए उसके बेस पे यहाँ पे देखते हैं कि कितना वोल्टेज अप्लाई हो रहा है और कितना आपका आरपीएम अप्लाई हो रहा है। फाइन। अब हमारा दूसरे टर्मिनल को हम लोग अप्लाई करेंगे। दूसरे टर्मिनल को जैसे अप्लाई करेंगे तो दोनों का एडिशन मेरा अप्लाई हो गया। तो दोनों का एडिशन जो मेरा अप्लाई हुआ तो ये एडिशन का मीनिंग 600, 600 भी हमारा मोटर पे हमारा दिखाई दे, देगा यहाँ पे। ये हमारा मोड कौन सा था, हमारा जो है डायरेक्ट मोड। एक और टर्मिनल में एक्टिवेट करके आपको दिखाता हूँ। एक और टर्मिनल एक्टिवेट करने के लिए चलिए एक और टर्मिनल हम लोग ले लेते हैं। एक और टर्मिनल जैसे मैंने एक्टिवेट किया तो मैंने क्या हो गया, थर्ड टर्मिनल मेरा एक्टिवेट जैसे होगा तो twelve hundred, 1200 RPM जाना चाहिए। ये 1200 आरपीएम पे भी जा चुका है, यहाँ भी 1200 आरपीएम और मोटर पे भी हमारा 1200 आरपीएम अप्लाई हो चुका है, राइट। तो ऐसे करके हमारा क्या है, डिफरेंट डिफरेंट हमारा क्या अप्लाई होता है, आरपीएम अप्लाई होता है। अगर मैं लास्ट वाला मोड को अप्लाई करूंगा तो मैक्स लिमिट पकड़ लेगा 1500 आरपीएम। तो ये मेरा 1500 आरपीएम मेरा आ चुका है। मोटर पे भी हम लोग देखेंगे तो 1500 आरपीएम, जो कि हमने कौन सा मेथड अप्लाई किया, डायरेक्ट। अब हमारा ड्यूटी क्या है, अब हम लोग कौन सा मेथड अप्लाई करने वाले हैं, बाइनरी मेथड। तो बाइनरी मेथड को भी इन डिटेल में हम लोग समझेंगे। तो पहले मैंने स्टॉप कर दिया, मेरा स्टॉप हो चुका है। अब हम लोग जैसे हम लोगों ने आरपीएम दिया था किसके लिए, डायरेक्ट मेथड के लिए, वैसे ही हम लोग बाइनरी मेथड के लिए भी एक एक को आरपीएम देने वाले हैं। रेडी, टर्मिनल सेम रहेगा और एक एक को हम लोग यहाँ पे सभी को हम लोग यूज कर सकते हैं। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। 100 मैं वन बाई वन आरपीएम दे रहा हूँ। आपका जो नेक्स्ट 200, ओके फाइन, नेक्स्ट आपका 300। तो कुछ सीक्वेंस में मैं आपको आरपीएम अप्लाई करूंगा। 400, ताकि अपने को ऑनलाइन में समझने में दिक्कत ना हो। 400 और आपका 500। इसमें एडिशन नहीं होता, बाइनरी मेथड में आपका एडिशन नहीं होता है। तो ज्यादातर प्रेफर इंडस्ट्री क्या करती है बाइनरी मेथड को, क्योंकि इसमें कैलकुलेशन वाली बात नहीं है। अभी फिलहाल मेरा ये लास्ट वाला अप्लीकेबल है, तो यहाँ जो भी आरपीएम रहेगा उस आरपीएम पे ये मेरा चलेगा। 700, यहाँ पे आपका 800, ये आपका 900, 1000, इलेवन वाले पे आपका इलेवन हंड्रेड, ठीक है। इन डिटेल में करना है, जो भी काम करना है हमें इन डिटेल में काम करना है, एक एक पैरामीटर हमें अच्छे से समझना है। जितना हम लोग क्लियर समझेंगे उतना हमारे लिए क्या है, ज्यादा पिक्चर क्लियर होगा, ज्यादा क्लियरिटी आएगा। तो ज्यादा क्लियरिटी रहने से हमें क्या है कि कंसेप्ट हमारा सही रहेगा। ओके, हम लोग कभी भी इसको इजीली अप्लाई कर पाएंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग एक एक को हमने आरपीएम हमने दे दिया। अब मैं चार पांच इसमें से कोई भी कॉम्बिनेशन में अप्लाई करूँ, तो चलिए कोई भी कॉम्बिनेशन रेंडमली मान लीजिए कि हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे वन जीरो जीरो वन, ये वन है, जीरो है, जीरो है, वन है, तो वन जीरो जीरो वन ये मैंने अप्लाई किया। इस पे देखते हैं कि आरपीएम मेरा क्या क्या जा रहा है। ये नाइन हंड्रेड दिखा रहा है, लेकिन कैसे काम कर रहा है वन जीरो जीरो वन। तो देखते हैं टेबल में मेरा वन जीरो जीरो वन ये मेरा क्या है, इस पे मेरा कितना हो गया नाइन हंड्रेड मेरा आया, जो कि ये मेरा यहाँ पे आरपीएम जा रहा है। अब जस्ट मैं इसको स्टार्ट करूंगा और स्टार्ट करके हम लोग देखेंगे कि ये नाइन हंड्रेड मेरा अप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो स्टार्ट का भी तो मेरा फर्स्ट टर्मिनल है, तो चलिए इसको हम लोग इनेबल करते हैं। मैंने इनेबल किया, थोड़ा सा आपको आवाज भी आ रहा होगा मोटर चलने का। अब यहाँ पे क्या है, मैं आपको डिस्प्ले पे दिखाऊंगा कि मोटर आपका रनिंग का जो है, ये जो है आपका मोटर रनिंग आपको दिख पा रहा होगा पिक्चर में, और यहाँ पे जो नाइन हंड्रेड आरपीएम भी आपका अप्लाई हो रहा है। ऐसे करके हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो इंजीनियर्स कैसा लगा आपका four fix speed set point? जल्दी से जल्दी मैं आपके लिए डिफरेंट मैक्रो नंबर भी लेकर के आऊंगा, तो प्लीज आप जो है इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं एक एक आपको क्या करूं, एक एक आपका जितना भी मैक्रो है, एक एक मैक्रो का ये मेरे कमिटमेंट है। सिनामिक जी वन ट्वेंटी या जी सिनामिक जी वन ट्वेंटी सी, ठीक है, इन दोनों का इन डिटेल आपको स्टार्टर सॉफ्टवेयर हो या टी आई ए स्टार्ट ड्राइव, इसके थ्रू भी मैं अपकमिंग वीडियो में बनाने वाला हूं। ओके, तो चलिए प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके, थैंक यू, आपने टाइम दिया और आप लोगों को बहुत प्यार मुझे मिल रहा है। ऐसे ही प्यार आप बनाए रखिए और ऐसे ही आप टाइम देते रहिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करते रहिए। Okay, thank you.